उसके बाद उसके ऊपर साबुन लगा के अच्छे से मैं सारी को रखते नहीं, सुबह ही रखते हैं, तो उनको इसलिए मुझे सारी चीज़ें ऐसे डिस्प्ले करके रखना ताकि दिखने में फिर आयन की ज़रूरत नहीं होती। आ, मैं मेरे लिए भेजा था, ये कपड़े मैंने धो दिए। Good morning viewers, welcome back to meresaath। तो जी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मैं अपने कपबोर्ड्स को कैसे ऑर्गेनाइज करके रखती हूँ और साथ ही मैं कुछ बातें भी करते जाऊँगी और लास्ट में कुछ दिखाऊँगी भी, तो लास्ट तक आप मेरे साथ बने रहें। तो जी आ, ये है आ, मैंने बुलाया था कारपेंटर भैया को क्योंकि कुछ चेंजेस चाहिए था मुझे, और ये रूम है मेरे बच्चों का, तो यहाँ पे मुझे कुछ ख़ास करके कुछ चेंजेस चाहिए था, तो मैंने बुलाया था। तो उन्होंने अपना काम जैसे मैंने बताया वैसे करके गए। तो इसके बाद काम करना स्टार्ट मैंने किया, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि मैंने बेड पे यहाँ के सारा सामान निकाला हुआ है और वो किस तरह से बिखरे होके पड़े हैं। जब देखूँ ना तो सोच में लग जाती हूँ कि कहाँ से स्टार्ट करूँ और ख़त्म कैसी होगी, लेकिन एक बार अगर मैं स्टार्ट हो जाती हूँ ना तो पता नहीं दो तीन दिन तो लगते ही लगते हैं पूरे काम को करने में। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ड्राई वेट करके कपड़े, जैसे कि मैं पहले भी बताया मैंने अपने ब्लॉग में, हाफ बाल्टी पानी में मैंने एक कैप लाइजॉल के मिलाए और अच्छे से साफ़ कपड़े को मैंने उसमें सोक किया दस पंद्रह मिनट, और उसके बाद उसके ऊपर साबुन लगा के अच्छे से मैं सारी चीज़ों को मैं साफ़ करती हूँ। सिर्फ पानी में अगर निचोड़ के साफ़ कर दो तो मुझे अच्छा नहीं लगता, इसलिए मेरी मैं कोई भी चीज़ साफ़ करती हूँ तो ऐसे ही करती हूँ। आप अगर मेरे ब्लॉग्स को फॉलो करते हैं तो आप लोगों को ये तो पता ही होगा। मैं एक एक करके तीनों cupboard साफ़ करती हूँ और खुला छोड़ देती हूँ ताकि वो अच्छे से सूख जाए। अच्छा, तो इसके बाद जो है वो मैंने सारे शेल्फ्स जो होते हैं, इस बार मैंने कांच के एक्स्ट्रा लगवाए हैं, वरना प्लाई का लगा हुआ था, तो वो सारी चीज़ों को, सारी शेल्फ्स को जो है वो मैंने असेंबल कर दिया अच्छे से। तो जी फर्स्ट जो कपबोर्ड्स है उसमें बच्चों की सारी चीज़ें रहती है, जैसे कि नीचे वाले शेल्फ्स में उनका बुक सारे रहते हैं, और सेकंड जो है उसमें मेरी एक डायरी रहती है जो मैं सारी लिस्ट किया करती हूँ। और बच्चों बच्चे अभी स्कूल नहीं जा रहे हैं, वरना उनके बैग्स भी वहीं पर रहते हैं, उनके compass box and pencil box. और अभी बच्चों की छुट्टियां चल रही हैं तो सारी कॉपीज़ को मैंने नीचे रखा है, वरना जो बुक्स होंगे उसी के ऊपर ही वही कॉपीज़ रख देती हूँ ताकि बच्चों को अपना टाइम टेबल निकालने में बिल्कुल भी तकलीफ़ ना हो, यूँ चुटकियों में मिल जाए। क्योंकि वो उनको बार बार मैं कहती हूँ लेकिन वो रात को रखते नहीं, सुबह ही रखते हैं, तो उनको इसलिए मुझे ही रखना पड़ता है सारी चीज़ें। आखिरकार मेरे ही बच्चे हैं, उनकी सारी सुख सुविधा मुझे ही करनी होगी। और बच्चों से जो है वो मेरी हर रोज़ लड़ाई हो रही है फ़िलहाल के आ, तुम लोग ट्यूशन ख़त्म होने के बाद एक ही जगह पे क्यों अपनी बुक्स और कॉपीज़ नहीं रखते। आ, अगर आयान का ज्योग्राफी बुक यहीं पे रहेगा तो रियान का भी इसी साइड में रहेगा, दोनों का एक ही सेम ही रहने चाहिए। मतलब cupboard के अंदर हो तो क्या हुआ, चीज़ें तो ऐसे ही रहनी चाहिए। लेकिन वो लोग मेरी बात नहीं मानती और रोज़ाना इस बात पे हमारी चिक चिक होती है।
तो हालांकि लास्ट में मुझे ही सारी चीज़ें रखनी पड़ती हैं, मतलब कुछ कहती हूँ लेकिन वो लोग मानते नहीं। वो लोग बोलते हैं कि बुक्स के शेल्फ में बुक्स रख दिए, कॉपीज़ रख दिए, हो गया हमारा काम। लेकिन मैं कहती हूँ कि नहीं, मैं रखती हूँ सहूलियत से, इसीलिए तुम्हें सुबह सुबह जब स्कूल भी जाते हो या फिर ट्यूशन भी पढ़ते हो तो तुम्हें ईजीली सारी चीज़ें मिल जाती है। और ये है सेकंड वाला, और इसमें मैंने अपनी सारी हैंडबैग्स जो है वो रखी हुई है और ऐसे रखे तो दिखने में वेल सेटल लगता है। और मुझे तो काफ़ी ज़्यादा सहूलियत होती है क्योंकि मैंने जो भी कपड़े पहने हुए होते हैं तो मुझे साफ साफ दिखाई होता देता है कि आ, मैंने ये पहना हुआ है तो इसके साथ ये अच्छा जाएगा, तो फट से मैं खींच के यूज़ कर सकती हूँ। लेकिन क्या होता है ना कि अगर एक ही बारी में सारी के सारे मतलब कहीं पे अगर हम ऐसे धकेल के रख दें तो फिर मिलती नहीं सारी चीज़ें। तो मुझे थोड़ा अच्छा लगता है कि आ, सारी चीज़ें ऐसे डिस्प्ले करके रखना, ताकि दिखने में भी वो अच्छा लगता है और रेडी टू यूज़ भी होता है। और लास्ट थर्ड वाला जो कपबोर्ड्स है उसमें हमारी डेली यूजेस की सारी कपड़े रहती हैं, बच्चों के, मेरे हस्बैंड के, सभी के। और इसमें भी तीन शेल्फ हैं, लेकिन बीच वाला जो है उसमें मैंने अपना पेटीकोट, सारे ब्लाउजेस और दुपट्टा रख दिया है। कपड़ों को मतलब ऐसे ही जैसे तैसे करके अगर फोल्ड करके रख दे तो ज़्यादा ज़्यादा जगह वो कंज्यूम करती है। तो इसलिए मेरे हिसाब से अगर इसको हम अच्छे से आयन जैसे अगर हम रखें, ये बाय the way सारी जो कपड़े हैं वो सारे आयन किए हुए नहीं हैं क्योंकि ये हमारे डेली बेसिस पे पहने हुए कपड़े हैं। तो इसको मैं बस फोल्ड ऐसे करती हूँ कि ये आयन जैसे दिखे, मतलब जैसे ही कपड़े आ, हम सुखा के नीचे लाते हैं तो फ़ौरन से उसको अगर फोल्ड कर दें, तय करके रख दें तो फिर आयन की ज़रूरत नहीं होती। आ, मैं डेली यूजेस की कपड़े की बात कर रही हूँ। तो ये बीच वाला जो है इसमें मैंने अपने सारे ब्लाउजेस, पेटीकोट एंड सारे दुपट्टे रखे हुए हैं। और ऊपर वाला शेल्फ भी हमारा डेली यूजेस के ही काम आते हैं। और इसमें बच्चों के जो स्कूल ड्रेस हैं वो भी मैंने आयन करके रख दिए हैं। और ऐसा ही दिखता है मेरा रोज़ाना कपड़े का जो शेल्फ है मेरा, और रोज़ाना ऐसा ही रहता है, ऐसा ही दिखता है। और इसके तीनों कपबोर्ड्स के ऊपर मेरे चार ड्रॉस हैं, तो उसको भी मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया है। और उसके बाद मैं बताती हूँ आपको कि यहाँ पे क्या क्या चीज़ें रहती है। सबसे पहले तो ये कि जितने भी मोबाइल के सारे कवर्स होते हैं जो कि मैं फेंक नहीं सकती चाह के भी, क्योंकि हस्बैंड बोलते हैं कि जब तक मोबाइल या फिर वो सारी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट हैं हमारे पास तो हो सकता है कि कभी कभार काम में आ जाए, इसलिए फेंकना नहीं जब तक वो चीज़ें हमारे घर में हैं। तो यहाँ पे मेरी फर्स्ट ड्रॉ में जो है वो सारे मोबाइल के कवर्स वगैरह, हेडफोन के कवर्स वगैरह है, क्योंकि कभी कभार अगर कोई मैनुअल वगैरह या फिर कुछ हेडफोन्स के जो ईयरपॉड्स होते हैं वो अगर चेंज वगैरह करना हो तो सारी चीज़ें यहीं पे मिल जाती है। और सेकंड है सारे हमारे इनर्स, बच्चों के स्कूल के सॉक्स, हस्बैंड के सॉक्स और बेल्ट वगैरह जो है वो सारी चीज़ें रहती हैं।
और थर्ड जिसमें कि छाता और टोपी और उसके बाद हमारा नी पैड और बच्चों के ग्लोव्स जो कि वो आ, उनको प्रैक्टिस के टाइम पे ज़रूरत में आती है तो वो लेके जाते हैं। कपड़े का मटेरियल का जो सारी चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें, उसके बाद हैंकरचीफ और मास्क जो कि फ़िलहाल काम में नहीं आ रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें रहती है यहीं पे। और फोर्थ वाले ड्रॉर में है सारे चार्जर और वायर्स की सारी चीज़ें, चार्जर, हेडफोन, ईयरफोन, ये वगैरह सारी चीज़ें रहती है। और जी हाँ, मैं इनको भी पोंछ के ही रखती हूँ, क्योंकि क्या होता है ना कि ज़्यादातर बच्चे चिप्स वगैरह खाते हैं, चॉकलेट खाते हैं, तो ऐसे ही फिर चार्जर वगैरह को पकड़ लेते हैं और वो भी मतलब महीने में तो एक बार मतलब साफ़ करना ज़ाहिर सी बात है, साफ़ करनी ही चाहिए। अच्छा, तो एक बात और जो कि मैं कहना चाहती थी और वो ये है कि हाल ही में मेरा जन्मदिन गुजरा है सेकेंड ऑफ जून को, तो बहुत से लोगों ने मुझे इस बार बधाइयाँ दी और शायद मैं उनको ढंग से thank you भी नहीं कह पाई थी। तो क्या होता है ना कि हर बार मेरा बर्थडे पता नहीं क्यों मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इम्पोर्टेंस ही नहीं है मेरी लाइफ में, मेरी मेरा ही जन्मदिन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। हस्बैंड दो बार सरप्राइजली केक भी लेके आए थे लास्ट टाइम और उससे लास्ट टाइम, लेकिन मैंने मना कर दिया कि आप ऐसे प्लीज़ सरप्राइजली मतलब मेरा बर्थडे जो है वो सेलिब्रेट मत किया कीजिए। एक तो मुझे सरप्राइज़ पसंद नहीं है कोई भी चीज़ को लेके, और मेरा बर्थडे तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आता कि कोई सेलिब्रेट करे या फिर कुछ, लेकिन प्यार से लोग अगर पोस्ट किया हो या फिर कुछ ऐसा तो विश कर देते हैं, तो मैं आ, उनको भी रिस्पेक्ट देती हूँ कि चलो उन्होंने अच्छा है देखा तो कम से कम विश तो कर दिया। लेकिन मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद, पता नहीं क्यों मैं बहुत ज़्यादा शाय फील करती हूँ, मुझे शर्म आती है केक काटने में, मुझे सभी हैप्पी बर्थडे बोलते हैं तो पता नहीं क्यों मुझे अच्छा ही नहीं लगता, बहुत ज़्यादा शर्म आती है मुझे। तो मैंने हस्बैंड को भी मना कर दिया था। तो बात यह है कि बहुत से लोग हैं मेरी ज़िंदगी में, लेकिन उनमें से बहुत ही कम हैं जो कि ख़ास हैं। तो मैं thank you करना चाहती हूँ उनको जिन्होंने पोस्ट देख के विश किया। और thank you उनको भी जिन्होंने मतलब जिनको याद था लेकिन बिज़ी के चलते वो लोग भूल गए थे। और thank you उन लोगों के लिए तो बहुत मामूली सा लफ्ज़ है जिन लोगों के लिए शायद मैं अपने आप को भूल जाऊं लेकिन वो मुझे याद करते हैं, वो भूलने नहीं देते। अच्छा, तो इतनी बात चल ही रही है तो मैं अपने मम्मी पापा और भाई बहन को कैसे भूल सकती हूँ। उन्होंने मुझे विश किया था और पापा तो थर्ड जून को ही आ गए थे कि तुम्हारे लिए ड्रेस ऑर्डर किया है रीमा ने, तो वो भी लाना था और तुम्हारे मनपसंद सारी मिठाइयाँ लेके आया हूँ। तो आए और दस मिनट रुक के चले गए वो। और जब मैं लास्ट टाइम बरगढ़ गई थी ना मेरे मायके, आपने ब्लॉग देखा होगा, नहीं देखा है तो जाके देखिए आइए। तो मेरी बहन ने तब मुझे नींद के चलते मुझे पूछा था कि तुम्हारी एक्चुअल साइज़ क्या है, तो मैंने बोला था एक्सेल। तो वो मेरे लिए कुछ ड्रेसेस जो है वो ऑर्डर करके मेरे लिए भेजा था। ये कपड़े मैंने धो दिए हैं और उसके बाद मैंने बिना आयरन करके ये मुझे कुछ सुझा नहीं कि किस तरह से मैं दिखाऊं आप लोगों को, तो ये मैंने फिर हस्बैंड के सारे कपड़े हैंगर से निकाल के मैंने ऐसे ही टांग दिया ताकि दिखने में थोड़ा अच्छा लगे। तो ये जो अभी दिखाई दिया ड्रेस आ, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, लाल दुपट्टे वाला, तो मैं वो ज़रूर से पहनूंगी करीब किसी दिन। सिर्फ ये एक सिल्क में है और बाकी जो तीनों ड्रेसेस हैं वो तीनों कॉटन में है, जो कि मुझे कॉटन बहुत ज़्यादा पसंद है। और इनमें से एक जो आखिर में है वो है कफ्तान। कफ्तान भी मुझे बहुत पसंद है। मैंने भी कुछ ऑर्डर किए हैं जो कि मैं आप लोगों को दिखाऊंगी नेक्स्ट आने वाले मेरे किसी ब्लॉग में। तो यही था आज का पूरा ब्लॉग। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में कमेंट भी। तब तक बाय बाय।